अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा टॉपिक है Kirchhoff's law. Kirchhoff एक साइंटिस्ट था जिसने दो लॉ प्रोवाइड किए थे, Kirchhoff वोल्टेज लॉ और Kirchhoff current law. Kirchhoff voltage law क्या है, हम पहले इसे देखते हैं। The sum of all the voltages is equal to zero. It's mean कि जो सारे के सारे वोल्टेजेस हैं ये किसके बराबर होने चाहिए, ज़ीरो के बराबर होने चाहिए। अब हम इसकी इक्वेशन लिखते हैं, इक्वेशन लिखकर देखते हैं कि क्या मतलब है इसका, और एक छोटी सी एग्जांपल भी आपको प्रोवाइड करूँगा। अब जैसे ये वोल्टेज है हमारे पास we one. अब आपको लूप का मैंने बताया था पिछली वीडियो के अंदर, तो लूप से हमें क्या पता चल रहा है, जैसे कि लूप हमें डायरेक्शन शो करता है असल में कि करंट की डायरेक्शन क्या है, ठीक है। एक लूप है, it's mean कि यहाँ पे सिर्फ एक क्लोज पाथ है, और जो ये एंगल जो एरो हेड है, एरो हेड बता रहा है कि करंट की डायरेक्शन किस तरफ है। करंट की डायरेक्शन इस तरह है, करंट यूँ मूव कर रहा है, ठीक है। जब करंट मूव करेगा तो आज हम उसको लिखने का तरीका देखेंगे ताकि हम अपने नेक्स्ट लेक्चर के अंदर इसके सवाल सॉल्व कर सकें ईजीली। तो चलें इक्वेशन लिख के देखते हैं। सबसे पहले हम इसको यहाँ से स्टार्ट करते हैं रेफरेंस से, ठीक है। हमने रेफरेंस साइड को अपना एक रेफरेंस बना लिया कि स्टार्ट यहाँ से हो रहा है। जो करंट है कहाँ से एंटर हो रहा है, माइनस से, ठीक है। जब ये करंट जाएगा, जब ये करंट आया यहाँ से और ये कहाँ जाएगा, ये माइनस में एंटर होगा। तो सबसे पहले हमें क्या लिखना होगा, माइनस ऑफ we one. ये लिखने का फॉर्मेट है इसका, माइनस ऑफ we one, ठीक है। Then current कहाँ आया, ऊपर गया, then current आ गया, ठीक है। करंट कहाँ मूव करते हुए गया, करंट मूव करते हुए जाएगा यहाँ पर। एंटर कहाँ से हो रहा है, पॉजिटिव साइड से, ठीक है। Then next वाला भी कहाँ से, ये लीव हो गया, फिर लीव होकर फिर एंटर हुआ अगले वाले रजिस्टर के पॉजिटिव साइड से। Then यहाँ से लीव हुआ, फिर एंटर कहाँ हुआ, नेगेटिव साइड में एंटर हो गया। तो it's mean कि यहाँ पे माइनस आएगा। एंड then positive side से लीव लीव हुआ, then enter हुआ पॉजिटिव साइड से, ठीक है। तो अब इसकी इक्वेशन लिख के देखते हैं क्या बनेगी। तो V one plus V two plus हमने क्यों लिखा है, प्लस इसलिए क्योंकि पॉजिटिव साइड से एंटर हो रहा है। Then दोबारा we three में कहाँ से एंटर हो रहा है, प्लस से एंटर हो रहा है we three. अब we four में कहाँ से एंटर हो रहा है हमारे पास, माइनस से, तो माइनस we four.
plus V five, ठीक है, is equal to zero के बराबर है ये। It's mean के जब हम इनको एल्जेब्रिकली सम करेंगे तो ये ज़ीरो के बराबर आने चाहिए, ठीक है। ये था हमारे पास Kirchhoff वोल्टेज लॉ। अब एक है Kirchhoff करंट लॉ, जो कि Kirchhoff ने करंट लॉ भी दिया था हमें। अब आपको पिछली वीडियो के अंदर नोड का कॉन्सेप्ट मैंने दिया था, जहां अगर एक सिंगल लाइन भी आ रही है वो हमारे पास क्या है, एक नोड कंसिडर करेंगे इसे। तो ये एक नोड है, ठीक है, और एक ये नोड है। सबसे पहले अब हमने देखनी है करंट की डायरेक्शन, जो I T है। I T means कि टोटल करंट की डायरेक्शन कहाँ है, इस तरफ है, ठीक है। तो हम सपोज कर लेते हैं कि जो करंट एंटर हो रहा है इस नोड के ऊपर, ठीक है, जो ये नोड है मेरे पास, इसे मैं एन वन कह देता हूँ, एन वन। तो जो करंट इस नोड के अंदर एंटर होगा उसे हम एक साइड पे लिखेंगे, और जो लीव करेगा मीन्स के इस नोड से आगे आगे जा रहा होगा या नीचे जा रहा होगा, ठीक है, उसे हम लिखेंगे एक साइड के ऊपर। तो चलें देखते हैं इसकी इक्वेशन क्या बनेगी। तो इसकी इक्वेशन देखते हैं कि हम देखते हैं जो ये वाली जो सोर्स है ये मूव करते हुए कहाँ जा रही है, इस पॉइंट के ऊपर, ठीक है। और जो ये करंट है हमारे पास, करंट सोर्स, ये कहाँ जा रही है मूव करते हुए, इस डायरेक्शन की तरफ, ठीक है। तो सबसे पहले हम इन दोनों को लिख लेते हैं ताकि क्लियर हो जाएगा। I one, I one जो I one है और प्लस I three, ये वाला जो I three है, ये I three is equal to लगाया हमने क्योंकि ये दोनों एंटर कर रहे थे। अब देखते हैं लीव कौन से कर रहे हैं। इस नोड के ऊपर जो करंट था उस एक करंट हो रहा है लीव। लीव का मतलब है कि यहाँ से जा रहा है, इस पॉइंट से मूव करता हुआ कहाँ गया है, नीचे की तरफ गया है। It's mean कि ये लीव कर रहा है। और अगर इस I T को हम देखें तो I T भी ये वही करंट है जो यहाँ से आया है, जो कि आगे जाके लीव हो गया। इस पॉइंट के ऊपर देखें दो एंटर किए हैं। तो let suppose जैसे कि हमारे पास एक जंक्शन होता है, ठीक है, ये फोर सपोज है, एक हमने जंक्शन बना लिया। तो जंक्शन के अंदर काफ़ी लाइन्स होती हैं ट्रेन की, ठीक है, कि एक यहाँ से आ रही होती है, एक यहाँ से, और एक पॉइंट ऐसे होते हैं जो आगे जाके मिल जाते हैं, आगे जाके मिल गए।
ठीक है, ये बेसिक जंक्शन क्या होता है, सेट ऑफ मल्टीपल रूट्स होते हैं, ठीक है, जंक्शन वो कहलाता है। तो एक करंट आया जो कि एक फॉर सपोज एक ट्रेन आ रही है, वो इस पॉइंट पे आके मिली, it's mean कि इस पॉइंट के ऊपर वो एंटर कर गई है। अब वो लीव कर रही है, वो लीव इस डायरेक्शन में भी कर सकती है, मतलब कि वो इस तरफ भी जा सकती है और इस तरफ भी जा सकती है। लेट सपोज कि ये जा रही है कराची, ठीक है, ये जा रही है हैदराबाद और ये जा रही है रोहड़ी जा रही है, ठीक है। तो फॉर सपोज कि ट्रेन यहाँ आई तो उसने अगर हैदराबाद जाना है तो वो इस वाली रूट से लीव करेगी, ठीक है। इसी तरह यहाँ पर भी है कि एक करंट सोर्स है वो यहाँ पर आ रही है, ठीक है, then उसको दूसरे रूट पे जाना था तो उसने यहाँ से लीव कर दिया, इस पाथ से लीव कर दिया। और ये भी इसी तरह बिल्कुल ही कि ये भी यहाँ से लीव कर गई। जो अब हमने लिखना क्या होता है, एक पॉइंट और है वो भी मैं यहाँ ऊपर लिख दूँ, जो entering current, current is equal to leaving current, और यहाँ पर एक चीज़ और, sum of entering current, sum of entering current is equal to sum of leaving current, ठीक है, कि जो इनका सम होगा वो इसके बराबर होना चाहिए। तो ये हमारे पास एंटर कर गया और लीव कौन सा कर रहा है हमारे पास, आई टू और plus I T, I T हमारे पास लीव कर रहा है, ठीक है। तो ये इसकी इक्वेशन बनेगी। अब जो चीज़ हमें रिक्वायरमेंट में मौजूद होगी हम उससे वो चीज़ फाइंड आउट कर लेंगे। अब ये हो गई हमारे पास एक कॉन्सेप्ट, ठीक है। और अब इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स है, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो से हम लोग अब इनके प्रैक्टिस प्रॉब्लम शुरू करेंगे जो कि काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे इन कॉन्सेप्ट को समझने के बाद। आपको एक चीज़ बता दूं, जो वोल्टेजेस होते हैं हमारे पास वो सीरीज़ के अंदर सम होते हैं, ठीक है। जैसे कि ये हैं, अगर इसको देखा जाए ये एंड टू एंड ज्वाइन है। एंड टू एंड का क्या मतलब है कि एक लेग जैसे कि रजिस्टर होता है हमारे पास, इसका एक लेग और ये दूसरा रजिस्टर है, ये किस तरह जॉइंट होंगे, एंड टू एंड जॉइंट होंगे, ठीक है, ये एंड टू एंड जॉइंट होंगे। तो इसी तरह ये देखें सीरीज़ भी, ये जो, आ, सीरीज़ कॉम्बिनेशन ये एंड टू एंड जॉइंट हुआ हुआ है, वोल्टेज सोर्स वोल्टेज सोर्स, ठीक है। अब फिर हमने वैसे ही करना है कि इसको एक रेफरेंस पॉइंट ले लिया। और एक बात बता दूं, जो भी हमारे पास वोल्टेज सोर्स अगर सीरीज़ के अंदर कनेक्शन होंगे उसके, तो हमें वोल्टेज सोर्स को हम सम कर सकते हैं, ठीक है। If voltages are in series so uh, we can simplify into a single source. Into a single source. देखते हैं कैसे। यहाँ पर भी आप वोल्टेजेस गिवन है तो आपने यहाँ पे क्या अप्लाई करना है, यहाँ पर Kirchhoff वोल्टेज लॉ, ठीक है, क्योंकि वोल्टेजेस यहाँ पर हमें गिवन है। तो सिंपल सा रेफरेंस पॉइंट ले, ले लिया, जो पॉजिटिव साइड है, यहाँ से करंट एंटर कर रहा है और यहाँ से लीव कर रहा है, ठीक है। तो करंट सबसे पहले एंटर हुआ we one के अंदर। अब हमने यहाँ क्या लिखना है, एक सिंगल सोर्स में ट्रांसफॉर्म करना है, तो इसे हम नाम दे देते हैं, जो कि पोटेंशियल वी ए और बी के ऊपर ड्रॉप होगा, उसे हमने नाम दे दिया वी ए बी, ठीक है, is equal to current enter हुआ है we positive side से we one के, फिर पॉजिटिव साइड से गया we to के, plus V two, then add, add नहीं बल्कि अब एंटर कहाँ से हुआ, नेगेटिव साइड से, it's mean के minus of V two V three. तो ये हमारी इक्वेशन है वी ए बी, जो कि एक सिंगल सोर्स की तरह ट्रांसफॉर्म हो जाएगी। फोर लेट सपोज के इसकी वैल्यू होती, इसकी वैल्यू होती है हमारे पास five volt, three volt and one volt. तो सिंपल हम इसको, इनको ऐड करते हैं five plus three minus one, तो सेवन वोल्टेज ये आ जाता है। It's mean के जो इस पॉइंट के ऊपर और इस पॉइंट के ऊपर जो वोल्टेज है वो कितना आ रहा है, सेवन वोल्ट, अगर हम इसके अकॉर्डिंग बात करें, ठीक है। और जो ये सिंगल सोर्स जो हमने प्रोवाइड किए वी ए बी बोले या वी एस, जो सब स्क्रिप्ट के अंदर वी एस लिखा हुआ है रिप्रेजेंट कर रहा है कि वोल्टेज ऑफ सोर्स, ठीक है। तो ये भी कितना प्रोवाइड करेगा हमें, सेवन वोल्ट, ठीक है। ये मेन पॉइंट था जो कि याद रखना है हम। और एक है हमारे पास करंट के लिए, अगर करंट सोर्स कनेक्टेड हो पैरेलल कॉम्बिनेशन के अंदर, जहाँ पर तीनों दोनों लेग एक ही नोड पर कनेक्ट हो, ये देखें एक ही नोड पर कनेक्ट है, ये भी एक नोड पर कनेक्ट है, ये सिंगल लाइन में कनेक्टेड है, ये भी सिंगल लाइन में कनेक्टेड है। तो पैरेलल कॉम्बिनेशन के अंदर करंट को हम सम करते हैं, ठीक है। अब इसको कैसे सम करेंगे देखते हैं। अब वही चीज़ याद रखनी है कि इस पर क्या अप्लाई करना है, करंट लॉ अप्लाई करना है, Kirchhoff करंट लॉ। अब सिंपल आपने देखा कि डायरेक्शन यहाँ पे इस तरफ है, इस तरफ है, तो आप सिंपल इसको उसी तरीके से ऐड कर देंगे कि अभी I T को आपने इग्नोर करना है, ठीक है। इस नोड के ऊपर एंटर कौन सा कर रहा है, अब I T is equal to, I T is equal to I one plus I three. अब लीव कर रहा है यहाँ पर, तो यहाँ पर सिंपल माइनस आई टू। अगर हम ऊपर वाली अपनी इक्वेशन देखें जो कि हमने वोल्ट Kirchhoff करंट लॉ के अंदर बनाई थी, वो भी सेम हमारे पास इक्वेशन है, जैसे कि हम ऊपर देख लेते हैं। अभी यहाँ पर देखें कि क्या था, हम इसे कॉपी पेस्ट कर लेते हैं ताकि रिलेट करने में आसानी हो। ये देखें, अब I T is equal to I one plus I three minus I two, तो यहाँ पे I two is equal to के इस तरफ है, जब इसको हम लेफ्ट साइड पे भेजेंगे तो माइनस में हो जाएगा, ठीक है, minus of I two is equal to I T. तो देखें ये वही इक्वेशन बन गई है। इसको सिंपल सॉल्व करने का तरीका है, अगर आपने Kirchhoff करंट लॉ अप्लाई नहीं करना तो सिंपल आपने देखना है कि सबसे ज़्यादा जो डायरेक्शन है करंट की वो कहाँ पे है, इस अप साइड पे, ठीक है। इस साइड के ऊपर ऊपर की तरफ है, ये भी ऊपर की तरफ है, तो आप इस बगैर सोचे समझे आपने इन दोनों को ऐड करना है। और जिसकी डायरेक्शन नेगेटिव है, मतलब नेगेटिव मीन्स की डायरेक्शन अपोजिट है, ठीक है, तो वहाँ पे आपने सिंपल सब्ट्रैक्ट कर देना, तो आपके पास सोर्स का करंट आ जाएगा। I hope video समझ में आई होगी। Thank you.